नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल में। तो ये देखिए, मैं हरी भरी ढेर सारी धनिया लाई हूँ, साथ में मैंने एक फ्रेश phool gobhi भी लिया है। तो यहाँ पे मैंने ली है मसालदानी, हांडी के अंदर दो गिलास पानी गर्म किया है, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक डाल देंगे और phool gobhi को इसमें डाल के हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसको हम बॉईल करेंगे। यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हैं, इनके छिलके सारे निकाल लिए हैं। देखिए phool gobhi भी यहाँ पे थोड़ा सा बॉयल हो चुका है, तो इसको रख देंगे प्लेट में। और यहाँ पे मैं करीब एक आलू को ग्रेट करूँगी। एक आलू मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है क्योंकि एक ही की ज़रूरत है। और मैंने इसमें डाल दिया है पानी कि ये काले ना पड़े, इसका सारा स्टार्च आलू का निकल जाए। और phool gobhi की हम मीडियम साइज़ के टुकड़े कर लेंगे और अच्छी तरह से इसको चेक करके इसको हम ग्रेट कर लेंगे। तो आज मैं बिल्कुल नई तरह की बहुत ही यूनिक रेसिपी बना रही हूँ जो आप सबको बेहद पसंद आएगी। तो देखिए phool gobhi को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है, जो छोटे छोटे टुकड़े बचे हैं उनको रख देंगे और कभी सब्जी दूसरी बनाएंगे तो उसमें हम इस्तेमाल कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ बेसन, क्योंकि आज की रेसिपी में हम बेसन का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे करीब मैं एक कटोरी बेसन का इस्तेमाल करूँगी। तो मैंने बोल के अंदर बेसन यहाँ पे डाल दिया है, साथ में ग्रेट किए हुए आलू डालेंगे, पानी इसका सारा हमने निकाल दिया है और phool gobhi डाल देंगे। और इसके अंदर हम डालेंगे कुछ मसाले, तो स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच डाला है लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, हल्दी जाएगी इसके अंदर ज़रूरत के अनुसार। और एक बार हम अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आधा चम्मच डाला है गरम मसाला। देखिए अच्छी सी बाइंडिंग हो चुकी है और डो को हमने बिल्कुल सॉफ्ट रखा है, क्योंकि ज़्यादा बेसन आप डालेंगे तो जो आपके कोफ्ते हैं काफ़ी हार्ड बनेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे कोफ्ते बनाना शुरू कर दिया है। तो मैंने सारे कोफ्ते मीडियम साइज़ के बनाए हैं, कोफ्ते बन के तैयार हो चुके हैं। मैंने हांडी के अंदर यहाँ पे यानी कि पैन में दो गिलास पानी गर्म कर लिया है, इसको ग्रीस करके सारे कोफ्ते मैंने यहाँ पे लिड पे रख दिए हैं। इनको हम ढक के चार से पाँच मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो देखिए जब तक कोफ्ते बन के तैयार होते हैं तो मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की यहाँ पे एक पेस्ट बना ली है। तो मैंने यहाँ पे कुटने का इस्तेमाल किया है और मैं यहाँ पे पेस्ट बना के तैयार कर रही हूँ। साथ में मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, जिसको मैं रफ चॉप करके इसकी बारीक चॉपिंग कर लूँगी, क्योंकि आज की रेसिपी में हम टमाटर का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए सारी चॉपिंग यहाँ पे टमाटर की हो चुकी है। अब मैंने यहाँ पे कोफ्ते को चेक किया है, तो कोफ्ते देखिए कितने फूले फूले से और सॉफ्ट बन के तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल भी ये चिपके नहीं हैं। मैंने एक साथ में सारे कोफ्ते रख दिए थे। तो चलिए इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और कोफ्ते को हम रख देंगे साइड में। और टमाटर के बाद मैंने यहाँ पे दो प्याज ली है, इसके भी हम बारीक चॉपिंग करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे प्याज की चॉपिंग हो चुकी है, टमाटर भी तैयार हो चुके हैं। तो चलिए पैन के अंदर हम डाल देंगे चार बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे, इसको थोड़ा सा हम गर्म होने देंगे। एक मैंने तेज़ पत्ता डाला है, आधा चम्मच डालेंगे जीरा और साथ में जो मैंने यहाँ पे प्याज को काट के रखा था, चॉपिंग करके वो भी डाल देंगे और खुली आंच पर ही इसे हमें पकाना है। साथ में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में मैंने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च की पेस्ट बनाई थी, वो भी डाल देंगे और सुनहला होने तक इसको हम भून लेंगे। अब जब तक मसाला पकता है तब तक मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच फ्रेश दही लिया है, एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला और अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर देंगे और पेस्ट बन के तैयार है। यहाँ पे हमारा मसाला भुन के तैयार है। तो मैंने अब डाल दी है इसके अंदर चॉप किए हुए टमाटर, इनको भी हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो टमाटर पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं और अच्छी तरह से मिक्स भी हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने दही का पेस्ट बनाया था, इसको भी हम मसालों के साथ में अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर देंगे। तो आज की रेसिपी में हमने बहुत ही कमाल की मसालों का इस्तेमाल किया, इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आएगा। साथ में डाला है स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच डाल दी इसके अंदर कसूरी मेथी क्रश करके। इसका टेस्ट और फ्लेवर सब्जी के अंदर बहुत ही कमाल का आता है। सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अब इसके अंदर डाल देंगे करीब तीन कप ग्रेवी के लिए पानी और इसको ढक के करीब हम दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर देंगे। तो देखिए सब्जी में ग्रेवी बहुत ही कमाल की लगेगी। तो देखिए यहाँ पे ग्रेवी अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। आधा चम्मच मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, पूरी तरह से ऑप्शनल है, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब जो कोफ्ता बना के रखे थे उसको भी हम ग्रेवी के अंदर डाल देंगे और इसको भी हम करीब ढक के दो मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे, जिससे कोफ्ते के अंदर ग्रेवी और मसालों का अच्छी तरह से सोख लेंगे तो खाने में काफ़ी टेस्टी लगेंगे। एक कोफ्ता मैंने यहाँ पे बचा के रखा था, थोड़ा सा मुझे टेस्ट करना था, तो मैंने जब इसको सर्व किया तो मुझे बिल्कुल मोमोस जैसा स्वाद आ रहा था और इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगते हैं खाने में। तो देखिए यहाँ पर बातों बातों में हमारी phool gobhi kofta curry की सब्ज़ी भी बनके तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया। इस तरह की अगर आप phool gobhi ki sabji बनाएंगे तो घर में सभी लोगों को बेहद पसंद आएगी। तो चलिए सब्जी बनके हमारी यहाँ पे तैयार हो चुकी है। अब बारी है प्लेटिंग की। तो मैंने यहाँ पे सब्जी को बोल के अंदर डाल दिया है। काफ़ी गर्मा गर्म सब्जी है तो मैं इसको सर्व कर रही हूँ। और सच में गाइस ये सब्जी का टेस्ट और फ्लेवर बहुत कमाल का था, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप मेरी रेसिपी को बनाइए, इसका स्वाद लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। और ये phool gobhi की बिल्कुल यूनिक सब्जी है जो आप सबको बेहद पसंद आएगी। आप चपाती के साथ इसको खा सकते हैं। बाय।